वन अधिकार अधिनियम सन 2006 वन अधिकार अधिनियम 2006 वन निवासियों के या जनजातीय समुदायों और अन्य पारंपरिक वनवासियों के वन संसाधन संबंधी उन अधिकारों को मान्यता प्रदान करता है, जिन पर ये जिन पर ये समुदाय अपनी अलग अलग प्रकार की जरूरतों के लिए निर्भर थे, जिनमें प्रमुख रूप से आजीविका, निवास और अन्य सामाजिक सांस्कृतिक आवश्यकताएँ शामिल हैं। इस अधिनियम में स्वखेती और आवास को भी शामिल किया गया है, जिन्हें प्रायः व्यक्तिक अधिकार और चराई, मछली पकड़ना और वनों में जलाशयों तक पहुँच जैसे सामुदायिक अधिकार के रूप में जाना जाता है। इस अधिनियम में विकासात्मक उद्देश्यों को पूरा करने के लिए समुदाय की बुनियादी जरूरतों के लिए वन भूमि आवंटन अधिकार भी प्रदान किया गया है। यह अधिनियम ग्राम सभा और अधिकार धारकों को जैव विविधता, वन्य जीवों, वनों और निकटवर्ती एकत्रण जलग्रहण क्षेत्रों में जैसे जलाशयों और अन्य पारिस्थितिकी दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्रों के संरक्षण और संरक्षण की ज़िम्मेदारी के साथ साथ इन संसाधनों और संस्कृति को प्रभावित करने वाली किसी भी विनाशक कार्रवाई को रोकने का उत्तरदायित्व भी सौंपता है। इस अधिनियम के तहत ग्राम सभा और जनजातियों की सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक विरासत जनजातीय जनसंख्या को स्थानीय नीतियों और उन्हें प्रभावित करने वाली योजनाओं के निर्धारण में भी निर्णायक भूमिका वाला एक उच्च अधिकार प्राप्त निकाय बनाता है। इस अधिनियम के प्रमुख उद्देश्य। पहला, वन में रहने वाले समुदायों के साथ प्राचीन काल से हो रहे अन्याय को समाप्त करना। दूसरा, वन निवासी अनुसूचित जनजातियों और अन्य पारंपरिक वनवासियों की भू अधिकार, आजीविका और खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करना। तीसरा, स्थायी उपयोग और जैव विविधता संरक्षण प्रणाली एवं पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए वन अधिकार धारकों के उत्तरदायित्व और प्राधिकार निर्धारित करके वनों वनों का संरक्षण सुदृढ़ करना। आदिम जनजातियों तथा कृषि पूर्व समुदायों के आवास और गृह निर्माण के भी अधिकार इसमें प्रदान किए गए हैं। अन्य सामुदायिक अधिकार जैसे मछली और जलाशयों के अन्य उत्पाद, मवेशी चराने संबंधी अधिकार।
पारंपरिक रूप से संग्रहित लघु वन वनोपज को एकत्र करने, बेचने और उन पर स्वामित्व का अधिकार। ये कुछ अधिकार वनों को सुरक्षित और संरक्षित रखने के लिए, जिसमें प्रमुख रूप से आदिवासी समुदाय और वहाँ रहने वाले अन्य समुदाय की प्रमुख भूमिका होती है, उन समुदायों को ये विशेष अधिकार जो है वो प्रदान किए गए हैं। वनों को सुरक्षित और संरक्षित रखने के लिए और पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए 150 वर्षों से जो आदिवासियों को विभिन्न तरीके से संघर्ष करके जंगलों पर अपने अधिकार के लिए जो लड़ते रहे, इन सब संघर्षों के फलस्वरूप और पारिस्थितिकी को संतुलित बनाए रखने के लिए और वनों के संरक्षण संरक्षण के लिए और उन्हें सुरक्षित रखने के लिए भी 1988 में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा की। और इस नीति में माना गया कि वनों के संरक्षण और विकास में आदिवासियों और ग्राम समुदायों की अहम भूमिका होगी। राष्ट्रीय वन नीति 1988 के प्रमुख प्रावधान निम्नलिखित हैं, जिसमें मुख्य रूप से पहला, देश के लगभग 33 प्रतिशत भाग को वन आच्छादित करने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट है, वनों को उनकी संपत्तियों व जीव जंतुओं सहित राष्ट्रीय धरोहर के रूप में संरक्षित किया जाएगा। तीसरा, व्यापक व्यापक पैमाने पर वनारोपण वनारोपण अभियान चलाया जाए तथा सामाजिक वानिकी कार्यक्रम को भी बढ़ावा दिया जाएगा। अगला है, बाढ़, सूखा जैसी जो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं, इन प्राकृतिक आपदाओं की रोकथाम तथा मृदा अपरदन और मरुस्थलीकरण को नियंत्रित किया जाए। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आवश्यकताएँ पूरा करने के लिए वनों की उत्पादकता को क्रमशः बढ़ाना। अगला, वन उपज के कुशल उपयोग और लकड़ी के अनुकूलतम उपयोग को प्रोत्साहित करना। नेक्स्ट, रोज़गार के अवसर पैदा करना और महिलाओं की भागीदारी को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना। और साथ ही साथ राजस्थान के जो रेगिस्तानी इलाके हैं और तटीय इलाके हैं, जहाँ रेत के टीलों का विस्तार है, इनकी जाँच करना और रोकना। ये राष्ट्रीय वन नीति 1988 के प्रमुख प्रावधान सुनिश्चित किए गए हैं।
बच्चों, अब हम बात करते हैं हमने जो वनस्पति समुदाय की बात की और हमने देखा कि भारत में इतने विविध प्रकार के वन मिलते हैं तो उसमें अलग-अलग प्रकार के पादप समुदाय देखने को मिलते हैं। और हमें पता है कि आयुर्वेदा जो हमारे भारत के प्राचीन इतिहास से चला आ रहा है, जिसका एक महत्वपूर्ण योगदान है, तो इस आयुर्वेदा से संबंधित बहुत सारे वनस्पति जगत या पादप समुदाय जो हैं वो हमारे भारत में मिलते हैं, जिनके बहुत से औषधीय गुण भी हैं। तो ये हमारे जो इतनी विविध प्रकार के जो पादप समुदाय, जिसे हम औषधीय पादप भी कह रहे हैं, बहुत से औषधीय पादप की प्रजातियां हमारे भारत में जो देखने को मिलती हैं, उनका चिकित्सा के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योगदान है। और हम इन्हें घर में उगाकर या इनके प्रयोग के द्वारा अपनी बहुत सारी बीमारियों को जो है ठीक कर सकते हैं। तो कुछ औषधीय पादप के गुणों पर हम बात कर लेते हैं, जैसे कि सर्पगंधा। सर्पगंधा जो है वो बीपी, ब्लड प्रेशर के रोकथाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण एक पौधा है और आपको पता होना चाहिए कि ये सिर्फ और सिर्फ भारत में मिलता है। इसके बाद जामुन। जामुन तो आपने खाए ही होंगे और जो गर्मी जाती है, बारिश की शुरुआत होती है, तो इसमें ये जामुन जो है वो हमें बाज़ार में बहुत अधिक देखने को मिलते हैं और मुझे पता है कि आप सभी बच्चों को ये बहुत पसंद भी होंगे। जामुन आपको पता है कि इसकी क्या उपयोगिता है? तो ये जो है वो डायबिटीज़ के लिए आ, इसका डायबिटीज़ में इसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है उसे ट्रीट करने के लिए, और साथ ही साथ आपके पाचन शक्ति को ठीक करने के लिए भी जामुन जो है वो एक महत्वपूर्ण फल होता है। तीसरा जो है वो अर्जुन। ये आ, कान में दर्द के लिए उपयोगी तो है ही और साथ ही साथ आ, इसकी जो छाल है वो ब्लड प्रेशर मतलब रक्तचाप की बीमारी के लिए भी बहुत फायदेमंद या उपयोगी होता है। फिर है बबूल। बबूल का पेड़ तो आप अपने आस घर घरों के आसपास आ, बहुत देखते होंगे। एक कांटेदार पौधा होता है और बबूल के पौधे से आ, जो गोंद निकलता है, ये गोंद का जो प्रयोग है वो गोंद के लड्डू बनाने में किया जाता है और शायद आपने इसे खाया भी होगा। ये गोंद का लड्डू जो है वो आपके शारीरिक विकास में मदद तो करता ही है और बहुत ज़्यादा शक्तिवर्धक भी होता है। नीम। नीम से कौन नहीं परिचित होगा? इसके एंटीबैक्टीरियल गुण को कौन नहीं जानता होगा? हमें पता है कि ये बहुत इसमें बहुत ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है और जैविक प्रतिरोधक क्षमता वाला ये एक पौधा है।
इसके बाद तुलसी, तुलसी जो है वो हमारे घरों में इसकी पूजा की जाती है और इसके बहुमूल्य जो है औषधीय गुण होते हैं। इसके बारे में मुझे आपको बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आपको पता ही होगा। और सामान्य जो सर्दी जुकाम जब होता है आपको, तो ये तो आप, इसमें तो आप बहुतायत में ये आप तुलसी के पत्तों का प्रयोग करते होंगे। इसके बाद कचनार है। कचनार का जो इस पौधे का जो प्रयोग है वो अल्सर और अल्सर के साथ ही साथ दमा के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। और इस पौधे की जो जड़ है और उसके साथ ही साथ जो कली होती है उसका प्रयोग जो है वो पाचन शक्ति को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसमें ये सहयोग प्रदान करता है। तो बच्चों, हमने देखा कि इतने सारे औषधीय पादप, अभी तो हमने कुछ ही औषधीय वनस्पतियों की चर्चा की है और हमने देखा कि ये हमारे लिए कितने बहुमूल्य हैं और चिकित्सा के क्षेत्र में इनका एक बहुमूल्य योगदान है। इनके अलावा भी हमें मालूम है कि बहुत सारी अलग-अलग प्रजातियों की वनस्पतियां हमारे देश में पाई जाती हैं। हमने देखा कि हमारी पारिस्थितिकी पर पारिस्थितिकी असंतुलन की एक विकट समस्या जो है वो उत्पन्न हो गई है और उसके कारणों पर भी हमने चर्चा की और हमने देखा कि इस पारिस्थितिकी असंतुलन के जो मुख्य कारण हैं, ये कुछ व्यापारी जो हैं वो अपने व्यापार के उद्देश्य से इन्होंने इस, चाहे वो पादप समुदाय हो या वनस्पति समुदाय, इन सब का बहुत अधिक शिकार किया है और विनाश किया है। ये इसका मुख्य कारण है पारिस्थितिकी असंतुलन का। और इसके साथ ही साथ जो है वो रासायनिक और जो औद्योगिक अपशिष्ट हैं इनका जमाव और एक तेजाबी जमाव जो है वो धरातल पर होने से भी हमारे पारिस्थितिकी पर एक समस्या उत्पन्न हो गई है। और इन सब के अलावा जो विदेशी प्रजातियां हैं, इन विदेशी प्रजातियों के प्रवेश और कृषि के साथ-साथ आवास के लिए अंधाधुंध जो है वो वनों की कटाई की जा रही है और ये सभी कारण जो है वो हमारी पारिस्थितिकी को बहुत ज़्यादा असंतुलित कर रहे हैं, जो अनेक समस्याएं हमारे सामने उत्पन्न कर रही है। तो इन सब के कारण जो है वो हमारे देश में शासन के द्वारा पादप और जंतु समुदाय, इन जो पादप और जंतु समुदाय के रूप में हमारे देश में जो ये जैव विविधता की एक महत्वपूर्ण संपत्ति हमारे पास मौजूद है, इसकी रक्षा के लिए कुछ योजनाएं बनाई गई हैं या हम कहें कि कुछ कदम जो है वो इसके लिए उठाए गए हैं। तो इसमें प्रमुख रूप से हम देखते हैं, पहला, देश में 18 जीवमंडल नीचे, जीवमंडल नीचे या हम जिसे बायोस्फीयर रिजर्व कहते हैं, इसकी स्थापना की गई है और इस 18 जैव जैवमंडल निचय या बायोस्फीयर रिजर्व में भी जो 12 12 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ये विश्व के जो बायोस्फीयर रिजर्व हैं उनमें इन्हें शामिल किया गया है। तो कौन-कौन से हमारे देश के 12 बायोस्फीयर रिजर्व हैं जिन्हें विश्व के बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल किया गया है? तो आइए देखते हैं हम। पहला है सुंदरवन, नंदा देवी, मन्नार की खाड़ी, नीलगिरी, नाकरेक, ग्रेट निकोबार, सिमलीपाल, पंचमढ़ी, अमरकंटक अचानकमार, अगस्त्यमलाई, कंचनजंगा और पन्ना। इन सभी 12 बायोस्फीयर रिजर्व की गणना विश्व के बायोस्फीयर रिजर्व में की जाती है। तो एक कदम ये उठाया गया है और दूसरा सन उन्नीस सौ बयानवे में सरकार के द्वारा पादप और पादप समुदायों की रक्षा के लिए या उन्हें संरक्षित रखने के लिए उद्यानों को, जो अलग-अलग उद्यान स्थापित किए जाते हैं, उन उद्यानों को तकनीकी और वित्तीय सहायता देने की योजना बनाई गई। तीसरा कदम उठाया गया शेरों, शेर के संरक्षण, गेंडे के संरक्षण और भारतीय भैंसे के संरक्षण के लिए तथा पारिस्थितिकी संतुलन के लिए भी अनेक योजनाएं जो हैं वो बनाई गई हैं। और चौथा, आ, कुल 103 नेशनल पार्क, राष्ट्रीय अभ्यारण्य, 535 वन्य प्राणी अभ्यारण्य और कई चिड़ियाघर जो है वो राष्ट्र की पादप और जीव समुदाय या जीव संपत्ति की रक्षा के लिए बनाए गए हैं, ताकि हम अपने इन बहुमूल्य पादप और जंतु संपत्ति की रक्षा कर पाएं। और वो हमारे लिए इसलिए भी आवश्यक है कि हमने बताया, यदि हमें अपने जीवन को सुरक्षित रखना है तो हमें अपनी पारिस्थितिकी को संतुलित रखना होगा, इसे असंतुलन से बचाना होगा। और ये आ, हमारे साथ-साथ आपकी भी जिम्मेदारी है कि हम अपने पारिस्थितिकी को संतुलन, आ, संतुलित बनाए रखें। और इसके लिए आ, सबसे महत्वपूर्ण कदम तो आ, सर्वप्रथम हमें यह उठाना होगा कि हमें जो हम अपने जीव समुदाय या पा-, पादप समुदाय का ये जो अंध विनाश कर रहे हैं उस पर सबसे पहले रोक लगाई जानी चाहिए। बच्चों, आज हमने अपने पूरे प्रमुख वनस्पति संसाधन और जीव संसाधन पर चर्चा की और इसके अंतर्गत हमने देखा कि प्राकृतिक वनस्पति क्या है, कहाँ कहाँ पर और कितनी मात्रा में पाई जाती है, कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत जो है वो वन का क्षेत्रफल है, कितने प्रकार के वन हैं और जीव समुदाय पर भी हमने एक विस्तृत चर्चा की।
तो आपको अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से आ, कुछ जो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके हिसाब से भी आपको तैयार करना है। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि रबड़ के वृक्ष का संबंध किससे है या सिंकोना के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं, मानसूनी वन का दूसरा नाम क्या है या मानसूनी वन के कितने प्रकार हैं, ये कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, और इन सब की विस्तृत चर्चा जो है हमने अपने इस अध्याय में की है। तो आपको इसे बहुत अच्छी तरह से समझना भी है और पढ़ना भी है और अपने परीक्षा के दृष्टिकोण से जो अलग-अलग प्रकार के प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछे जाते हैं उस उद्देश्य से भी आपको इसे तैयार करना है। जैसे कुछ आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस के मैंने आपको उदाहरण दिए। अभी जैसे हमने बायोस्फीयर रिजर्व पर चर्चा की तो आपसे कोई एक बायोस्फीयर रिजर्व का नाम दे देगा आ, और आपसे पूछा जाएगा कि ये कहाँ पर स्थित है, या फिर कुछ चार ऑप्शन आपके पास दे के आपसे ये भी पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो विश्व के बायोस्फीयर रिजर्व में शामिल है, या भारत में वन का क्षेत्रफल कितना है। आपके छत्तीसगढ़ राज्य के संदर्भ में इसे पूछा जा सकता है कि राज्य का वन क्षेत्रफल कितना है। तो इन सभी तरह से जो है वो आपको अपने इस चैप्टर को तैयार करना है। हाँ, अगर लघु उत्तरीय प्रकार का प्रश्न या दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की हम बात करें तो आपको थोड़ा डिटेल में इस, इन सभी चीज़ों पर और जाना है। जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि प्राकृतिक वनस्पति क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, इसके साथ ही साथ मानसूनी वन किसे कहते हैं, पर्वतीय वन किसे कहते हैं, और दीर्घ उत्तरीय प्रकार के प्रश्न की हम यदि चर्चा करें तो आपको कोई एक वन या पूरे वनों पर आपसे विस्तार से वर्णन पूछा जा सकता है। मतलब भारतीय वनों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए, या आ, या फिर उष्णकटिबंधीय आर्द्र व शुष्क पर्ण पर्णपाती वन की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, मैंग्रोव वन क्या है, कहाँ पाए जाते हैं और यहाँ पाए जाने वाले जो विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ या जीव समुदाय पर विस्तृत या सविस्तार वर्णन कीजिए। तो इस प्रकार के प्रश्न जो हैं वो आपसे पूछे जा सकते हैं और इन सभी प्रश्नों को बच्चों जहाँ तक होता है, जैसे यदि आपको वनों के बारे में पूछा जाता है या वनों के वर्गीकरण के विषय में पूछा जाता है तो बेहतर है कि आप मानचित्र के साथ अपने उत्तर का अपने उत्तर को प्रेजेंट करें। और जहाँ तक संभव होता है या आपके उत्तर की जहाँ तक डिमांड होती है कि वो मानचित्र के माध्यम से आपके उत्तर को रिप्रेजेंट करने के लिए आ, कहा जाता है, तो यथासंभव जहाँ तक भी है आपको मानचित्र का प्रयोग अपने उत्तर में करना होगा।
बच्चों, हमने देखा कि वन संरक्षण हमारा एक प्रमुख उत्तरदायित्व है और हम इसके लिए कितने जागरूक हो रहे हैं। इसके लिए आइए हम चलते हैं हमारे छत्तीसगढ़ के जगदलपुर के पास स्थित एक गांव पे, जो जगदलपुर से लगभग 45 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और हम ये जानते हैं कि यहाँ वन संरक्षण के लिए किस प्रकार से सामुदायिक प्रयास किया गया है। जगदलपुर से 45 किलोमीटर दूर एक गांव है संध करमारी। यहाँ पर साल और मिले जुले पेड़ों से घिरे हुए जंगल आपको देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ इन जंगलों के बीच में धान के खेत भी फैले हुए हैं। इस इन जंगलों और खेतों से घिरे इस गांव की सीमा ओडिशा से लगी हुई है। ऐसे तो अधिकांश सीमा जो है वो कुरुंदी नामक छोटी नदी से बनती है, लेकिन कुछ हिस्से ऐसे भी हैं जो मेड़ पर बने हुए हैं। यहाँ गांव की बसाहट बहुत बिखरी हुई देखने को मिलती है और इस गांव में लगभग सात से आठ समुदाय निवास करते हैं। जैसे ही हम गांव में प्रवेश करते हैं तो इस गांव की सीमा का काफी हिस्सा जंगल का है, जिसमें कई नदी नाले बहते हैं और साथ ही हम किसी भी दिशा से गांव में प्रवेश करें तो हमें खेतों के बीचों बीच महुए के पेड़ खड़े नजर आते हैं, जो इन खेतों को एक अलग ही पहचान देते हैं। हाँ, साथ ही यहाँ सैकड़ों ताड़ के वृक्ष भी देखने को मिलते हैं, जहाँ यदि आप सुबह-सुबह चले जाएं तो हर रोज सुबह यहाँ व्यापारी ताड़ी इकट्ठा करते नजर आएंगे। हाँ, जब बरसात का मौसम आता है तो बरसात के साथ ही मछली पकड़ने का मौसम भी आ जाता है। इस मौसम में खेतों से मिलने वाली चुनचुनिया, चौलाई, कोचई, जिसे आप अरबी भी कहते हैं, यहाँ के भोजन का प्रमुख हिस्सा है। मौसम के अनुसार लोग पांच तरह के जिमीकंद, जिसे रतालू कहते हैं, जंगलों से लेकर आते हैं। यहाँ पर एक व्यक्ति द्वारा किया गया प्रयास प्रमुख रूप से उल्लेखनीय है। आज से लगभग 35 साल पहले ये पूरा गांव बंजर जमीन से घिरा हुआ था, जिसे वर्तमान स्वरूप में बदला गया है दामोदर के द्वारा। सन 2009 तक लगातार 35 वर्षों तक संध करामी करमारी गांव के ये सरपंच रहे हैं। प्रारंभ में इन जंगल के पेड़ काट दिए गए थे और लोगों को चूल्हे में जलाने के लिए जड़ें खोदकर लानी पड़ रही थी। जहां भी दामोदर गए उन्हें पेड़ों के ठूंठ नजर आए। उन्होंने बताया, ये गांव के निस्तार के लिए गाँव के निस्तार के लिए भी उपयोग किया जाता था। वे सब कुछ बेचकर खा गए। दामोदर इससे बहुत दुखी हुए और उन्होंने कुछ करने की ठानी। तो सन 1976-77 में उन्होंने सरपंच पद का चुनाव लड़ा और जीत गए। जंगल की सुरक्षा के लिए उन्होंने कुछ लोगों को नियुक्त करना पहली आवश्यकता समझी और सहायता के रूप में लोगों से उनकी ज़मीन के हिसाब से अनाज लिया गया और जो नष्ट हो चुके जंगल थे, उन्हें हरा भरा किया गया, जिसे अब बड़ला कोट मतलब उगाया गया वन कहा जाने लगा। वहाँ पशु चराना बंद कर दिया गया है और आज लगभग 35 साल बाद यह 215 एकड़ का जंगल इस बात का प्रमाण है कि लोग अपने बल पर कितना कुछ कर सकते हैं। ये गाँव संत करमारी के लोगों की एक और संपदा है, जो मावली कोट और मावली देवी का एक पवित्र जंगल है। यहाँ अनेक औषधीय वनस्पतियाँ भी मिलती हैं। यहाँ हमें पता चल सकता है कि पुराने जंगल में किस तरह की विविधता हुआ करती थी। और जब यहाँ के व्यक्तियों के द्वारा प्रयास किया गया तो उजड़ते हुए या उजड़े हुए इन जंगलों को पुनः हरा भरा कर दिया गया है और जंगल की रक्षा भी करनी शुरू कर दी गई है। इस वन के नज़दीक के खेत लोगों ने छोड़ दिए ताकि जंगल, जंगलों का विस्तार हो सके और यह वन बस्तर में सबसे बड़ा वन क्षेत्र है। वन संरक्षण के लिए सामुदायिक प्रयास के अंतर्गत हम राजनांदगांव के भी एक गाँव की चर्चा कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ का जो राजनांदगांव जिला है, यहाँ का वन परिक्षेत्र बाघ नदी के अंतर्गत जो उप परिक्षेत्र छुरिया का घोघरा गाँव है, इस जंगल में भी अवैध कटाई, उत्खनन और अनियंत्रित चराई के कारण ये गाँव पूरी तरह से वीरान हो चुका था। यहाँ रहने वाले जो ग्रामीण हैं, उन्होंने अपनी सक्रिय भूमिका निभाई और सक्रियता व जागरूकता के चलते उन्होंने यहाँ एक मनमोहक हरियाली और ताजी हवा में फूलों की खुशबू लिए यह फिर से जंगल में परिवर्तित कर दिया। दशकों पूर्व यहाँ जंगल बेहद असुरक्षित था। बहुत ज़्यादा अवैध कटाई के कारण पूरा जंगल ठूठ में बदल गया था। ऐसे समय में ग्रामीणों को जलाऊ लकड़ी और पालतू जानवरों के लिए चारा मिलना मुश्किल हो गया था। यह वन प्रबंधन समिति यह सब देखकर यहाँ रहने वाले जो बुज़ुर्गों की बुज़ुर्ग थे, उनकी सलाह पर ग्रामीणों ने वन विभाग के सहयोग से जंगल बचाने का बीड़ा उठाया और संयुक्त वन प्रबंधन समिति बनाई। सैकड़ों हेक्टेयर क्षेत्र में बाँस के साथ ही अन्य औषधीय और फलदार पौधे रोपे गए।
आज ये पेड़ के रूप में परिवर्तित हो गए हैं। यहाँ जंगलों को, जंगलों के पेड़ काटने की सख्त मनाही है। ग्रामीण बाहरी लोगों से जंगल को बचाने बारी बारी से गश्त भी लगाते रहते हैं और चौकीदारी की तैनाती भी अलग से की गई है। और ग्रामीण बताते हैं कि जंगल की सुरक्षा के दौरान उनकी जंगली सुअर, हिरण और लकड़बग्घा ऐसे जानवरों से सामना भी होता है। ग्रामीण न सिर्फ़ बाहरी लोगों से जंगल की सुरक्षा कर रहे हैं, अपितु यहाँ शिकारी प्रवृत्ति के लोगों से भी जंगली जानवरों को भी बचाने में जुटे हुए हैं। संयुक्त वन प्रबंधन समिति के द्वारा जंगल से लगे बंजर भूमि के 50 हेक्टेयर क्षेत्र में बाँस रोपण किया गया है। यहाँ वन औषधि से भरपूर पेड़ पौधे पूर्व से ही विकसित हैं। इस तरह से वन ग्राम के ग्रामीणों की मेहनत रंग लाई और यहाँ हरियाली लौट आई है। अब ग्रामीणों को जलाऊ लकड़ी के साथ ही साथ पशुओं के चारे के लिए भी नहीं भटकना पड़ता। इसी जंगल में चार से पाँच फीट ऊँची घास उगती है, जिससे चारे की आपूर्ति आसानी से हो जाती है। तो बच्चों, छत्तीसगढ़ के ये दो गाँव हमारे लिए एक उदाहरण है और यहाँ लोगों के द्वारा किया गया जो प्रयास है, वो बहुत ज़्यादा सराहनीय है और हमारे, हमें एक सीख प्रदान करती है कि हमें किस प्रकार से अपने आसपास के वनों को संरक्षित और सुरक्षित रखना होगा और हम, हमें अपने जीवन को भी बचाना होगा। क्योंकि जब वन सुरक्षित होंगे, संरक्षित होंगे, तभी हमारा पारिस्थितिकी तंत्र संतुलित रहेगा और हम भी या हमारा जीवन भी सुरक्षित रहेगा।